पत्संक्या 21 से 35 में बताया गया है बहुत सुन्दर तरीकिसे साथ बार नहीं सत्तर गुणा साथ बार ये सत्तर गुणा साथ बार गुणा भाग मत कीजी कृस्त में प्यारे भाईयों बेहनों और प्यारे प्यारे बच्चों आतमदर्शन टिवी के माध्यम से मैं आप सब का स्वागत करना चाहता हूं आज संत्मती के अध्याय से पवित्र सुसमाचार लिया गया है संत्मती इस पवित्र सुसमाचार में बताते हैं कि कि सिमुन पेत्रूस येसु के पास गया येसु के पास जाकर उसने पूछा कि प्रभू मुझे कितनी बार एक व्यक्ति को माफ करना चाहिए जो मेरे विरूद गलतियां कर रहा है और बड़े गर्ष से उसने बताया येसु को साथ बार और देखिए प्रभू येसु क्रिस का उत्तर बहुत सुन्दर है प्रभू ने बिलकु स्पॉंटेनिसली बिलकु स्पस्ट कहा कि आप अनगिनित समय तक माफ करते रहो मैं सोच रहा था क्या ये संबव है क्या हम किसी विक्ति को ऐसे माफ कर सकते हैं क्या हमारे दिल को चोट नहीं लगती यदि कोई हमें तकलीफ देता है तो जरूर जरूर तकलीफ होती है बाइबल में पढ़ना बाइबल को समझाना बहुत आसान है लेकिन आपने जीवन में से लागू करना कठी है बहुत कठी है जब मैं चिंतन कर रहा था जब मैंने इन पंक्तियों पर चिंतन किया तो मैंने समझा कि प्रभू की भावना बहुती उत्तम है देखिए यदि हम उस वेक्ति को माफ नहीं करते हैं यदि उसकी खार को हमारे दिल में उतार के रखते हैं तो हमें आशिस नहीं मिलेगी इसलिए प्रभू कहते हैं कि तुम्हारा दिल साफ होना चाहिए प्रभू ये बताना चाहते हैं कि ये जरूरी नहीं है उस वेक्तिकल जरूरी नहीं कि आपसे माफी मांगे या नहीं मांगे पर तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है कि तुम्हारा दिल साफ होना चाहिए और जब तक मेरा दिल साफ नहीं होगा मुझे आशिश नहीं मिलेगी मुझे बरकत नहीं मिलेगी देखिए प्रभू ने इन पंक्तियों में जमीदार के बारे में बताया है किस प्रकार से उसके वसूला किस प्रकार से माफी दी गई और उसने बदले में माफी नहीं दी प्रभु ने पूछा क्या तुम्हें जिस तरह से माफ किया गया था तुम भी उसे माफ नहीं कर सकते थे जिस नाप से तुम्हें तोला गया है उस नाप से तुम भी नहीं तोल सकते थे इसलिए से कारागहा में डाल दो जी हाँ प्यारे भाई और भेनों, हमारा इश्वर एक दयालू इश्वर है, इस चालीसे में यदि मैं दयालू नहीं हूँ, इस चालीसे में यदि मैं इश्वर के वच्चन के आधार पर अपने आपको समझने की कोशिश नहीं करता हूँ, तो मैं गलत करता हूँ, मुझे मेरा दिल साफ रखना है, जो करना है वो तो करना है, लेकिन दिल में कोई खराश नहीं होना चाहिए, दिल में कोई मन मुटाओ नहीं होना चाहिए, जो आपको बोलना है, सपष्ट बोलिएगा, माफ कर दीजेगा, आपका रास्ता लगे, मेरा रास्ता अलग हेगा परन्तों हम प्यार से एक दूसरे से भिन हो जाएं दिल में कोई खराज नहीं रखें अन्यता दोनों को आशिश नहीं मिलेगी कृस्त में प्यारे भाईयों भैनो आईए आईए समझने कोशिष करें कि हमारा ईश्वर दयालु है जिस प्रकार वो बारंबार माफ करता है मैं भी अपने लोगों को अपने सातियों को बारंबार माफ करूँ और अपने दिल को सुतंतर रखू, सांफ रखू, आमेन झाल झाल